एक बार एक व्यक्ति ने महान फिलोसिफर सुकराथ से पूछा की, सफलता का रहसे क्या है, what is the secret of success? सुकराथ ने उस इनसान को कहा की वह कल सुबह नदी के पास मिले, वही पर उसे अपने प्रशन का जवाब मिलेगा. जब दूसरे दिन सुबह वह व्यक्ति नदी के पास मिला तो सुकराथ ने उसको नदी में उतर कर नदी गहराई की गहराई मापने के लिए कहा. वह व्यक्ति नदी में उतर कर आगे की तरफ जाने लगा जैसे ही पानी उस व्यक्ति के नाग तक पहुंचा, पीछे से सुकरात ने आकर अचानक से उसका मुह पानी में डुबो दिया वह व्यक्ति बाहर निकलने के लिए जटपटाने लगा, कोशिश करने लगा लेकिन सुकरात थोड़े ज़्यादा स्ट्रॉम थे सुकरात ने उसे काफी देर तक पानी में डुबोए रखा कुछ समय बाद सुकरात ने उसे छोड़ दिया और उस व्यक्ति ने जल्दी से अपना मुह पानी से बाहर निकाल कर जल्दी जल्दी सांस ली सुकरात ने उस व्यक्ति से पूछा, जब तुम पानी में थे तो तुम क्या चाहते थे व्यक्ति ने कहा जल्दी से बाहर निकल कर सांस लेना चाहता था सुकरात ने कहा यही तुम्हारे प्रश्न का उतर है जब तुम सफलता को उतनी ही तीव रिच्छा से चाहोगे जितनी तीव रिच्छा से तुम सांस लेना चाहते है तो तुम्हें सफलता निश्चित रूप से मिल जाएगी